हम बात कर रहे हैं RENUKA SUGAR की। अगर आज के दिन की बात करें तो हमको छोटे मोटे अपसाइड के साथ स्टॉक ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। इस वक्त स्टॉक जो है 46.75 पर हमको ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। market लगातार हमको तेज़ी बता रहा है। हायर हाई हमको एक नया हाई हमको हमको देखने के लिए मिल रहा है market में। इससे पहले RENUKA SUGAR में हमने डिस्कस किया था कि एक न्यूज़ निकल कर आई थी शुगर सेक्टर सेक्टर के अकॉर्डिंग एथेनॉल रिलेटेड, जिसके इम्पैक्ट पूरे सेक्टर पर देखने के लिए मिला था। शुगर सेक्टर पे हमको गिरावट देखने के लिए मिली थी और RENUKA SUGAR में भी हमको एक बड़ी गिरावट देखने के लिए मिली थी। यहाँ गैप डाउन ही हमको देखने के लिए मिला था और इस गिरावट के बाद स्टॉक ने 44 के लेवल से बाउंस बैक करता हुआ हमको नज़र आ रहा है। और इस बाउंस बैक के साथ हम देख सकते हैं स्टॉक का जहाँ पहले सपोर्ट लिया करता था 48 के लेवल पर, अब उसके रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। वहाँ से हमको रिजेक्शन, दो दफ़ा रिजेक्शन लेता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन स्टॉक अब ऊपर की ओर ही हमको काम करता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ बड़ा सेलिंग प्रेशर हमको देखने के लिए नहीं मिल रहा। market के सिग्नल के अकॉर्डिंग, market में के ट्रेंड के अकॉर्डिंग यहाँ RENUKA SUGAR में और हमको तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। 44 इस लेवल पर जो बड़े पिलर्स इंटर हो चुके हैं वो इस लेवल में बने हुए बड़ा सेलिंग प्रेशर देखने के लिए नहीं मिल रहा। हो सकता है स्टॉक 48 के लेवल को ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ जाए, ये एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। अगर बात करें सपोर्ट लेवल की तो 46.50 ये इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है और 44 का लेवल जहाँ से इससे पहले हमने रिकवरी देखी है, इसके तगड़े सपोर्ट का काम करने वाला है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
अब हमको नज़र करना है 48 के लेवल पर। अगर इसको ब्रेकआउट कर गए 48 के लेवल को तो इसी कंडीशन में नेक्स्ट टारगेट बनने वाला है 50 का लेवल। और 50 के लेवल को हम देख सकते हैं इससे पहले काफ़ी दफ़ा सपोर्ट ले रहा था, इसी लेवल पर कंसोलिडेट हो रहा था 50 के, इसका तगड़ा रेजिस्टेंस बनने वाला है 50 का लेवल। अगर इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो फिर हमको लगातार इसमें तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। फिर हमको 54 तक के भी टारगेट RENUKA SUGAR में देखने के लिए मिल सकते हैं।